पहले धौलपुर में गहलोत का नाम लेकर मातम मना कर महिलाओं का अनोखा प्रदर्शन दिखा और आब सीकर में महिलाओं ने डोटासरा के घर को घेरा जी हाँ राजिस्थान में पिछले कई दिनों से एनम महिला वरकर अपनी मांगो को लेकर धर्ना प्रदर्शन कर रही है महिलाओं का कहना है कि कई बार मंत्रियों विधायकों से बात की लेकिन किसी ने उनकी मांगो को नहीं सुना ऐसे में उन्होंने तै कि डोटासरा के घर को ही घेरा जाए जिसके बाद भी महिलाओं की मांगो का सरकार पर कोई असर होता है या नहीं ये देखना बड़ा दिल्चस्प होगा उराजिस्थान में महिला नर्सिंग कर्मचारी अपनी तीन सुत्री मांगो को लेकर एक माई से धरना प्रदशन कर रही है महिलाओं ने विरोध प्रदशन के कई तरीके अक्तियार किये कभी भजन गाकर कभी हवन यग्यक करके हनुमान चालिसा का पाठ किया लेकिन सब कुछ मानो भैस के आगे बीन बजाने जैसा हुआ सरकार की कानों में जू तक नहीं रेंग रही है तो वही महिला नर्सिंग कर्मचारी का कहना है कि अगर सरकार हमारी नहीं सुनेगी तो आगे उग्र अंदुलन किया जाएगा चलिए अब आपको ये भी बता देते हैं कि एन्म नर्सिंग कर्मियों की मांगे क्या कुछ है नर्सिंग कर्मियों की मांग है कि उनकी ग्रेट पे 3600 की जाए एन्म की ग्रेट पे 2800 है जो की 3600 करें एल्एचवी की 3600 से 4200 और 4800 से 500 करने एल्एचवी एन्म नर्सिंग समवर का पदनाम बदलने मुबाइल एप से पूरी तरह से मुक्त करने अध्ययन अवकाश 2 से 3 साल करने जैसी कई मांगे है अब ऐसे में देखना ये बड़ा दिल्चस्प होगा चुनावी साल है जो मुख्यमंद्री लगातार कह रहे है कि मैं देते देते ठकूंगा नहीं तो क्या मुख्यमंद्री अशोग गैलोट साहब क्या इन A&M महिला वर्करों की मांगो को पूरा कर पाएंगे या फिर नहीं राजिस्थान तक के लिए सीकल से सुचील कुमार जोशी की रिपोर्ट कर दो कर दो कि राजिस्थान तक क्या प्याजिस्थान तक क्या वर्करों कर दो